पहले दोस्तों आज के इस वीडिये में आपको बताने चाह रहा हूँ कि किसे भी array element को कैसे reverse के जाता है मैंने last program वे बताया थे कैसे string को reverse के जाता है तो चलिए program लिखते है reverse of array element के लिए तो यहाँ पर मुझे सबसे पहले 5 integer variable चाहिए पहला int i उसके बाद j है उसके बाद n है उसके बाद time और उसके बाद 8 double r 8 double r का मैंने size देने जा रहो 25 उसके आप printer function यहाँ लिखते है और printer function में हम print कराने जा रहे enter the number of elements उसके बाद scanner function लिख रहे है scanner function में percent d और उसके बाद amp percent n फिर यहाँ पर for loop लिखने जा रहे है for i का value start कर रहे है 0 से condition दे रहे i less than n और यहाँ पर i plus plus और यहाँ पर printer function फिर से लिखने जा रहे है printer अूपर थे रहे है enter the number number equal to और यहाँ पर scanner function दे रहे है यहाँ पर पर्सेंट और d दे रहे है उसके बाद ampersand 8 over r और i उसके बाद j equal to यहाँ पे कर रहे है i minus 1 और यहाँ पे for to फिर से लिख रहे है for i का value start होगा 0 से और condition है i less than j i plus plus उसके बाद tan equal to a double r i और a double r i equal to a double r of j और a double r of j equal to tan और इसके बाद j minus minus और फिर से एक printer function लिखने जा रहे है printer यहाँ पे stress and new line में after reverse numbers numbers and numbers numbers उसके बाद यहाँ पर फोल्डू लिखने जा रहे है for i start trigger 0 से condition है n तक i plus plus और यह इसके बाद यहाँ पर printer function में पर्सेंट और ट दे रहे है % d दे रहे है उसके बाद a double r और i को print करा रहे है तो यह code जिससे हम किसी भी array element को reverse कर सकते है चलिए execute करके देखते है तो यहाँ पर enter the number of elements यहाँ पर हम enter कर रहे है 6 यहाँ पर 0 index में 12 इंटर किये है उसके बाद 9 उसके बाद 7 उसके बाद 6 8 5 9 तो यह देखिए 9 सबसे last में है यह पहले आगया उसके बाद 5 है 5 आया उसके बाद 6 है यहाँ पर 6 आया 7 है 7 है 9 है 9 second last में है, second first में है, second last में है, यह last में है, यह last में है तो प्रगाम सही से वर्क कर रहा है, अब यहां पे यह अच्छा नही लग रहा है, enter the number, this part को उटा दे रहे, comment कर दे रहे, फिर से यहां पे यहां इसक्विट कर रहे, तो enter the number, यहां पेस्टाम, 7, enter करेंगे number, पहला है 12, दुसरा 9, 7, 6, 21, 8, 54, तो यह यह 54 में है, last में है, यह पहले है, 8 में है, second last में है, यह second first में है, और 21 है, third में, नीचे से third में है, यह पहले से third में है, तो after reverse, यह number display हो रहा है, यहां पे, यह 7, यहां पे total element है, 7 है, यहां पे total element है, 7 है, यहां पे total element इंटर किया, और 7, और यहां पे output में है, तो program सही से work कर रहा है, तो आगे मैं आपको यह बता हूंगे, कि इस program का drive कैसे कह रहता है, आप मैं इस program का drive करके दिखाने जा रहा हूं आपको, तो यहां पे code, तो अगर इस code को debug की जाएगा, सबसे पहले control main function पे आएगा, उसके बाद यह अंदर जाएगा, तो यहां पे मैंने six integer variable लिया है, पहला है i, उसके बाद है, जे, उसके बाद n है, और फिर यहां पे temp, और एक array tab variable है, जिसका मेरे size 25 दिया है, तो 25 element आप array में डाल सकते हैं, अगर चाहिए ज़्यादा तो इसके लिए आपको size यहां पे increase करना परेगा, उसके आप printer function है, तो जो कुछ भी double code के अंदर है, वो output screen पे display होगा, scanner function है, जो कुछ भी enter करेंगे, वो in receive करेंगा, % दिये हैं क्योंकि n जो है integer tab है, तो in में हम watch इंटर कर रहे हैं, उसके और यह for loop में control आएगा, तो यहां पे i का value start होगा 0 से, condition check करेगा 0 less than n, n का value 5 है, 0 less than 5, condition जो कि सही है, तो scanner function है तो यहां पे आपको इंटर करना परेगा add over और 0 position में element, तो यह 8 over r, यहां पे 0 index है यहां पे, इसका index 1 है, इसका index 2 है, यह 3 है, और यह 4, तो 0 index में यहां पे हम इंटर कर रहे है, 7, उसके बाद i का value यहां increase रहाँ तो i का value 1, check करेगा 1 less than 5, जोगी condition सही है, तो चलिए 8 over 1 position पे element इंटर कर रहे है, तो यहां पे 9 इंटर करेंगा, i का value यहां पे 2 हो जाएगा, तो यहां पे चलिए 2 less than 5, जोगी condition सही है, तो चलिए 8 over 2 position पे element इंटर करें, तो यहां पे dual, उसके बाद i का value यहां पे 3 हो जाएगा, और check करेगा 3 less than 5, जोगी condition सही है, तो यहां पे चलिए 8 over 3 position पे element, तो यहां पे हम इंटर कर रहे है, 6, उसके बाद i का value increase होगा तो i का value यहां पर 4 हो जाएगा तो check करेगा 4 less than 5 जोगी condition सही है तो चलिए enter करते हैं 8 होगा 4 person में addment यहां पर 11 इंटर करते हैं उसके बाद i का value यहां पर 5 हो जाएगा check करेगा 5 less than 5 जोगी condition सही नहीं है control यहां पर यहां पर j equal to i minus 1 5 minus 1 तो j का value यहां पर 4 हो जाएगा उसके बाद यहां पर control आएगा तो यहां पर i का value start होगा 0 से condition check करेगा 0 less than j का value है 4 condition जोगी 맞는 है तो यहां पर आएगा 8 होगा 0 position value गो जाएगा tam में तो 7 यहां पर tap में आएगा उसके बाद 8r-J का value जायगा 8r-men तो 8r-J का value 4 ए toe 8 over 4 प्रेस्टimal value जायगा 8r- i का value 0- तो यहां पे 11 आएगा और 10 का value जायगा 8r-4 में तो यहां पे 7 उसके बाद j का value decrease होगा तो j का value 3 हो जाएगा यहां पे उसके बाद यहां से ूपर जाएगा i का value increase हो, और उसके बाद i का value 1 हो जाएगा, check करेंगा, i less than j, i का value 1 है, j का value 3 है, तो 1 less than 3 जोगे conditions होएगे, तो अंदर आएगा, तो यहाँ पर 8 over r, 1 का value 10 में जाएगा, 1 का value 9 है, तो 9 tap में गया, उसके बाद 8 over r, 3 position का value 8 over r, 1 में गया, तो 3 position में 6 है, तो 6, 1 में यहाँ पर आएगा, उसके बाद 10 का value 8 over r, और j का value 3 है, तो यह 10 का value 8 over r, 3 में जाएगा, तो 9 यहाँ पर आएगा, उसके बाद j का value decrease होगा, तो j का value यहाँ पर 2, i का value decrease होगा, और यहाँ पर i का value increase होगा, तो i का value 2, यहाँ पर i less than j, तो i का value 2 है, j का value 2 है, 2 less than 10, जो यह conditions नहीं है, तो यह अंदर नहीं जाएगा, Ctrl यहाँ पर आएगा, printer function है, slash 1 दिन, cursor blink करेगा, new line पर, उसके बाद after reverse of number यह, output screen पर display होगा, उसके बाद i का value 0 से start होगा, और check करेगा, 0 less than n का value 5 है, 0 less than 5 conditions है, तो यहाँ पर printer functions, slash t, तो यह 8 character में लिए space चोड़ेगा, उसके बाद यह print करेगा 8 और 0 position का element, तो 0 position पर 7 है, 7, sorry, चलिए यहाँ पर array elements हम लिख रहते हैं, 0 position पर 11 है, square 6 है, यहाँ पर 12 है, 9 है, 7 है, तो after मतल्द जब reverse होता है, तो यहाँ पर 11 होगया, 0 position पर, और 1 position पर, यहाँ पर 9 move हुगा, और यहाँ पर 12 में कोई change नहीं हुगा, और यहाँ पर 3 है, तो यहाँ पर यह value, 9, यहाँ पर 6 है, यहाँ पर 6 है, यहाँ पर 6 आया, यहाँ पर 12 कोई change नहीं है, यहाँ पर 9 आया, और यहाँ पर 7, तो यहाँ पर 11 है, एक चलम का डिया अभर द पे यह है जह द्տशन हों और यह की च्छुछान झाग़ा है क्यों भीसिफता जैयं की प्रसजिसलए वili के अंग जीए फे बीदें उसके i का value increase होगा तो i का value 1 चीक के 1 less than 5 जोगी condition सही है तो 8 अउर 1 per cent का element 6 डिस्प्ले होगा उसके i का value यहांपे 2 होजाएगा चीक के 2 less THen वह बोगे अठीन सही है तो 215 यहांपे 215 बोगे लילी होगा उसके रिल आईय का ए plane 3 हे1 चेकर करेंगा 3 again 5125 dependency सऑय रहें तो यहाँ पे यहाँ पर 8 वाद 3 परी सिंग काइम्मेट डिस्प्ले का सिकसे बिस्प्ले करें उसके 10 या अर आका वाई यहां पर ऑन फोर हो जाएगा तो चेकरए्ट करेंगो 4 थ butt 5 existem छोरे कन्दिस्ण सब्सेया 4 पर तो यहां पे end का value आप कुछ भी enter कर सकते हैं लेकिन यहां पे मैने condition यहां पे size दिया array का 25 तो आप 25 element से array में डाओ सकते हैं अगर आपको 25 से ज्रादा चाहिए तो यहां पे size increase करना पर एंगले बार up track इसे end का value आप 10 enter किजां और 10 element आपको addma store करना पड़ेगा से पहले उसके बाद यही process है और कैसे कैसे यह reverse होता है number तो यह यहाँ पर follow और जब भी reverse होने के बाद यहाँ पर display कराने के लिए आपको यहाँ पर follow चला होता है तो यह try and method इस program का तो मैं आसा करता हूँ कि यह video आपको पसंद आया होगा अगर यह video अच्छा रखता है तो लाइक किजिए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए थैंक्यू